दोस्तों, अगर आपको जो है पैसों की आवश्यकता है, अगर आपको जो है लोन चाहिए, आपका बिजनेस बढ़ाना है या आपको किसी पर्सनल काम के लिए लोन चाहिए, तो अब आपको जो है इसके लिए कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से एक नई स्कीम को लॉन्च कर दिया गया है जिसके माध्यम से आप जो है ऑनलाइन घर बैठे ही लोन ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अभी रिसेंटली बताया गया था कि अब आपको लोन के लिए ना तो कोई गारंटर लगेगा, ना ही आपको जो है बैंक यहाँ पर नहीं बोलेंगे लोन के लिए कि हम आपको जो है लोन प्रोवाइड नहीं करेंगे, ठीक है ना, ना ही आपको जो है किसी तरह का स्टेटमेंट, सैलरी स्लिप कुछ भी नहीं देना है। आप जो है डायरेक्टली इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, इस लोन की सबसे अच्छी बात यह है कि ना तो आपको किसी भी तरह का कोई गारंटर तो लगता नहीं है, साथ ही साथ दोस्तों यहां पर आपको जो है 35% तक की सब्सिडी भी मिलती है। जी हां दोस्तों, 4 लाख का लोन अगर आप यहां पर लेते हैं तो 1,25,000 रुपए तक की आपको यहां पर सब्सिडी भी मिलती है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को गवर्नमेंट की इस स्कीम के बारे में कंप्लीटली डिटेल से बताने वाला हूं। साथ ही साथ आप जो है इस लोन के लिए किस तरह से अप्लाई करेंगे उसके बारे में भी डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलते रहता है। साथ ही साथ अगर आप जो है इस वीडियो को फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर से कर लीजिएगा, आगे भी आपको जो है इसी तरह की इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है आपके मोबाइल के या लैपटॉप के किसी भी एक ब्राउजर में इस वाले पोर्टल को ओपन कर लेना है। इसका link आपको जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप जो है डायरेक्टली इस वाले पोर्टल पे आ सकते हो। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल है जन समर्थ पोर्टल। यहाँ पर आ जाने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं आपको जो है इस तरह का इंटरफेस पेज देखने के लिए मिलेगा। अगर आप जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारे क्रेडिट लोन्स देखने के लिए मिलते हैं जो कि आप यहाँ से ले सकते हैं, जिसमें education loan, agriculture loan, business loan, काफ़ी सारे लोन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। तो अभी हम जो इस लोन के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है बिजनेस एक्टिविटी लोन। तो आपको जो है बिजनेस एक्टिविटी लोन वाले ऑप्शन पे चेक एलिजिबिलिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एलिजिबिलिटी चेक करने का एक ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है कि आपका जो बिजनेस है किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आपको जो है चार ऑप्शन मिलते हैं, अगर इनमें से किसी चीज़ से रिलेटेड है तो आप जो है ऊपर के तीन ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर इनमें से अगर आपका जो है बिजनेस डिफरेंट टाइप का है तो फिर आप जो है अदर बिजनेस लोन इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या आप पहले से बिजनेसमैन हैं, तो आपका नया बिजनेस है तो आप न्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आप जो है पहले से बिजनेस आपका है तो आप जो है एग्जिस्टिंग वाले ऑप्शन को टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप आठवीं पास है, अगर आप हैं तो आप जो है यस वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप नो वाले बटन पे टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपके पास में ईडीपी ट्रेनिंग का कोई सर्टिफिकेट है, है तो आप यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। सिलेक्ट नेचर ऑफ बिजनेस, आपका बिजनेस जो है किस प्रकार का बिजनेस है, मैन्युफैक्चरिंग का है, मतलब कोई चीज़ बनाने का काम करते हैं, बिजनेस फॉर सर्विस या सर्विस से रिलेटेड बिजनेस है, सर्विस प्रोवाइडर है। उसके बाद यहाँ पर एक आता है ट्रेडिंग का, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा जो बिजनेस है सर्विस प्रोवाइडर से रिलेटेड है तो हमने यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है।
उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल, आप अपने अकॉर्डिंग इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको जो है आपका कैटेगरी सिलेक्ट करना होगा, जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी, जो भी आपका कैटेगरी आप इस तरह से टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप फिजिकल हैंडीकैप है तो आपको जो है किसी भी तरह की डिसेबिलिटी है तो आप यस करेंगे, अदरवाइज आप नो वाले ऑप्शन को टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है इन राज्यों में से किसी राज्य में रहने वाले हैं तो आप यस करेंगे, अदरवाइज आप नो पे टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है कौन सी लोकेशन पर रहते हैं। अगर आप जो है शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप अर्बन को सिलेक्ट करेंगे, अगर आप जो है ग्रामीण क्षेत्र के रहने वाले हैं तो आप यहाँ पर रूरल को टिक मार्क करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है बिजनेस अप्लीकेंट बेनिफिशियरी, यहाँ पर आपको जो है अगर आप खुद के लिए लोन ले रहे हैं तो आप इंडिविजुअल को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो काम करना चाहते हैं या जो बिजनेस करना चाहते हैं उसमें आपको जो है कितना पैसा लग सकता है, कितना अनुमान है, तो यहाँ पर आपको जो है बता देना है कि हमको यहाँ पर हम जो काम करने जा रहे हैं उसमें हमको जो है यहाँ पर पाँच लाख रुपए लगेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर आपको जो है पाँच लाख रुपए का आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो आपके पास में इन्वेस्टमेंट के लिए कितना अमाउंट आपके पास में अवेलेबल है। तो जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक लाख है तो हम यहाँ पर एक लाख इंटर कर देते हैं। तो हमारा जो बिजनेस है उसमें कुल लागत पाँच लाख की है, एक लाख हमने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट हमारे पास में अवेलेबल है, तो हमको जो है चार लाख की यहाँ पर रिक्वायर्ड है, तो हमको जो अप्लाई लोन में है चार लाख के लिए यहाँ पर अप्लाई करना है। अगर आपको यहाँ पर मान लीजिए आपके पास में आप अपनी कंडीशन के हिसाब से इसको यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग इसको कैलकुलेट कर लीजिए। अगर आपके पास यहाँ पर दस हज़ार रुपये है तो आप यहाँ पर दस हज़ार रुपये ही टाइप करेंगे, जिसमें कि आपको जो है चार लाख नब्बे हज़ार का लोन अमाउंट यहाँ पे दिया जाएगा। अभी आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको कैलकुलेट एलिजिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने जितने भी सारे लोन स्कीम है वो यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंतर्गत भी आपको जो है यहाँ पर लोन मिलता है। यहाँ पर आपको जो है चार लाख का अमाउंट दिया जाएगा, जिसकी मंथली ईएमआई होगी साढ़े आठ हजार रुपए की, और ये लोन जो है पांच साल के लिए रहेगा, ठीक है ना। लेकिन हम जिस लोन की बात करने वाले हैं जिसमें कि आपको जो है पैंतीस परसेंट का सब्सिडी मिलने वाला है, उस वाले लोन का नाम है यहाँ पर prime minister employment generation programme PMEGP, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप इसके अंतर्गत लोन लेते हैं तो आपको जो है चार लाख का लोन अमाउंट तो दिया जाएगा, साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है एक लाख पच्चीस हजार रुपए की सब्सिडी भी मिलेगी। मतलब ये एक लाख पच्चीस हजार रुपए का अमाउंट आपको यहाँ पर पेएबल नहीं रहेगा, आपको भरना नहीं होगा। और ईएमआई का अगर कॉस्ट देखेंगे तो ईएमआई भी यहाँ से जो है काफी ज्यादा कम आने वाला है, जिसमें कि आपको मात्र चार हजार साठ रुपए का मंथली ईएमआई यहाँ पर पे करना होगा। और इसका जो पेमेंट शेड्यूल है पंद्रह साल के लिए रहेगा, मतलब ये लोन है जो पंद्रह साल तक आपको चार हजार रुपए मंथली पे करना रहेगा। अभी दोस्तों अगर आप जो है इस वाले लोन को लेना चाहते हैं तो आप जो है लॉगिन टू अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लॉगिन टू अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है अपना एक मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। इस वाले कैप्चा को आप यहाँ इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे, टर्म कंडीशन को एग्री करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप टर्म कंडीशन को चेकमार्क करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर सबसे पहले प्राइवेसी एंड पॉलिसी का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको शो भी हो रहा है स्क्रॉल डाउन टू रीड, आपको जो इसको रीड कर लेना है आप चाहें तो, ठीक है ना, या डायरेक्टली आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आएंगे, नेक्स्ट का बटन आ जाएगा, आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है टर्म कंडीशन का ऑप्शन आ जाता है, तो आप जो है सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ चले जाएंगे।
जैसे ही आप नीचे की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा। आप जो है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डिस्क्लेमर का मैसेज आ जाता है। तो यहाँ पर आपको जो है सिंपली स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आना है। यहाँ पर टर्म को एग्री करना है एंड एग्री वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप एग्री वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको जनरेट ओटीपी का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जो है गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। जो मोबाइल नंबर आपने प्रोवाइड किया है उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। तो ओटीपी आप सिंपली यहाँ पर इंटर कर देंगे। ओटीपी जैसे ही आप इंटर कर देते हैं तो फिर आपको जो है यहाँ पर ईमेल वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है अपना एक ईमेल आईडी इंटर कर देना है। अगर आप जो है अपना ईमेल वेरीफाई नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो एक स्किप का बटन मिलेगा, आप स्किप वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप स्किप वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली लॉगिन कर दिया गया है। अब आपके सामने जो है यहाँ पर जितने भी सारे लोन है वो सारे के सारे आपको यहाँ पर शो कर दिए जाएंगे, ठीक है ना। अभी आपको जो है कौन सा लोन लेना है, जैसे कि हमने यहाँ पर जो लोन सेलेक्ट किया था एक लाख पच्चीस हजार की जो सब्सिडी अमाउंट यहाँ पर था, चार लाख का लोन अमाउंट था और चार हजार साठ रुपए का किस्त था पंद्रह साल के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको और भी सारे लोन दिखाई देंगे, ठीक है ना। आप जिस किसी भी लोन को लेना चाहते हैं आप जो है उस लोन को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप जो इस लोन को लेना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सिंपली प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने आपके फॉर्म का कंप्लीट रिव्यू आ जाएगा। जो भी इन्फॉर्मेशन आपने फिल की है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपकी मिसमैच है तो आप जो है इसको एडिट कर सकते हैं। अगर इन्फॉर्मेशन सारी सही है तो हम जो है कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने कंफर्मेशन का एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप जो है कंटिन्यू करना चाहते हैं, कंफर्म, आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा prime minister employment generation programme के ऊपर, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने काफी सारे ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है ना। तो आप जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर न्यू यूनिट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपको एक फॉर्म मिल जाता है। इस वाले फॉर्म को आपको जो है फिल करना होगा। अब दोस्तों इस वाले फॉर्म में जितनी भी सारी आपकी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी होगी, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन सी इंफॉर्मेशन आपको किस तरह से फिल करनी है। अगर आप इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर जैसे कि आपको बताया गया है एक नंबर कॉलम में आपको आधार नंबर इंटर करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नंबर वाले कॉलम में आपको जो है आधार नंबर डालना है, तो आपको यहाँ पर आधार नंबर डालना है। तो यहाँ पर आपको नंबर वाइज जिस किसी भी ऑप्शन में, जिस किसी भी कॉलम में आपको क्या चीज फिल करनी है उसकी कंप्लीट डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है, ठीक है ना। इसको अगर मैं आपको बताने जाऊंगा तो आपको काफी समय लग जाएगा। वैसे भी अगर आपको कोई चीज यहाँ से समझ में नहीं आती है तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, तो मैं उसके बारे में आपको डिटेल से बता दूंगा। मोटा मोटा मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर अपना आधार नंबर डालेंगे, यहाँ पर अगर आपको जो इनरोलमेंट आईडी है चौबीस अंक का वो डालेंगे, अगर नहीं है तो आप जो है इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है सबसे पहले श्री श्रीमती कुमारी, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड के अकॉर्डिंग नाम लिखेंगे, लिखा हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद एजेंसी का आप नाम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो अगर आप जो है ग्रामीण क्षेत्र के रहने वाले हैं तो आप जो है के या KVV DIC, इसमें से किसी भी एजेंसी को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, जो भी आपका स्टेट आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि मैं मध्य प्रदेश से हूँ तो मैंने यहाँ पर मध्य प्रदेश को सिलेक्ट कर लिया है। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। जैसे कि मैं खंडवा से हूँ तो हमने यहाँ पर खंडवा को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आ जाएगा, ठीक है ना। आपको यहाँ इस वाले ऑप्शन को टिक मार्क करना है। जैसे आप ऑप्शन को टिक मार्क करेंगे, आपका यहाँ पर जो गाँव जहाँ से आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है ना। तो वो यहाँ पर आप देख लीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं प्रायोजक कार्यालय, आपका कार्यालय कहाँ होगा वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक फील हो जाएगी। लीगल टाइप में यहाँ पर आपका इंडिविजुअल सेलेक्ट रहेगा, जो कि पहले से हमने सेलेक्ट करके रखा है। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल। यहाँ पर आप जो है अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करेंगे। जब डेट ऑफ बर्थ आप इंटर करेंगे तो आपकी उम्र यहाँ पर ऑटोमेटिक फील हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका कैटेगरी आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, आठवीं पास, अंडर आठवीं, टेंथ, ट्वेल्थ, जो भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। पत्राचार के लिए आपको कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर इंटर कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना तहसील ब्लॉक इंटर करना होगा। डिस्ट्रिक्ट आपका यहाँ पर सिलेक्टेड रहेगा। मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालेंगे, जिसमें कि आप जीरो नहीं लगाएंगे। टेन डिजिट आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पर डालेंगे, पेन नंबर आप यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर आपको जो है इकाई का या यूनिट का स्थान बताना होगा। रूरल एरिया है, अर्बन एरिया है, तो रूरल है तो आप रूरल डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना एड्रेस इंटर करना होगा, तो सेम एज इट इज आपको एड्रेस उसी तरह से इंटर करना होगा, आपका एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको एड्रेस लिखना होगा, जिसमें कि आपको नाम लिखना होगा, पता यहाँ पर लिखेंगे, ब्लॉक लिखेंगे, डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे, पिन कोड आप यहाँ पर इंटर करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आप जो है गतिविधि का प्रकार सेलेक्ट करेंगे। मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, सर्विस का, तो हमने पहले सर्विस को सिलेक्ट किया था, सर्विस सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट इंस्टीट्यूट या एक्टिविटी को सिलेक्ट करना होगा। उसी तरह से आप जो है यहाँ पर काफी सारे इंस्टीट्यूट आपको मिल जाते हैं, तो आप जो है सिलेक्ट कर लीजिए। जिस किसी भी रिलेटेड आपका बिजनेस है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। काफी सारी कैटेगरी आपको यहाँ पर मिल जाती है, तो आपका जो भी बिजनेस है आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद आप जो है यहाँ पर ओके करेंगे, आपका बिजनेस कैटेगरी यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद ईडीपी प्रशिक्षण आपने लिया है, नहीं लिया था, हमने पहले भी नो फील किया था, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको परियोजना संस्थान का नाम लिखना होगा, तो ये मेंशन का आपको करने की आवश्यकता नहीं है, या अगर आपने सर्टिफिकेट लिया है तो आपको मेंशन आपको करना होगा, ठीक है ना। प्रोजेक्ट कास्ट आपको कितना आएगा, पूंजीगत यहाँ पर आपको इंटर कर देना है कि आपने जैसे हमने फील किया था पाँच लाख रुपए हमको यहाँ पर कॉस्ट आएगा। वर्किंग कैपिटल हमारे पास में जो है एक लाख रुपए का है, एक लाख रुपए हमारे पास अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको जो है कुल अमाउंट आपका जो है यहाँ पर आपको फील हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको फाइनेंशियल विवरण में आपका जो भी बैंक है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी बैंक यहाँ पर काफ़ी सारे बैंक है, जो भी आपका बैंक है आप यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ से कि आप लोन अमाउंट लेना चाहते हैं जिस अकाउंट में। उसके बाद यहाँ पर बैंक का आईएफएससी कोड लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर बैंक की डिटेल आ जाएगी, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर कोई दूसरा फाइनेंशियल बैंक अगर आपके पास में है तो उसको भी आप यहाँ पर जोड़ सकते हैं। तीसरा चौथा आप यहाँ पर इस माध्यम से जोड़ सकते हैं, नहीं है तो आप इसको नहीं करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद आप यहाँ सीजीएसटी का लाभ लेना चाहते हैं तो आप लेना चाहते हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे, ठीक है ना। आप पीएमजेवाई के बारे में आपने कहाँ पर सुना था, तो आपने कहीं पे सुना हो तो ठीक है। अगर आपको हमारे चैनल के माध्यम से इंफॉर्मेशन मिली है तो, तो आप जो है यहाँ पर इंटरनेट एडवर्टाइजमेंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद आप सेव एप्लीकेशन डाटा वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर इसको सेव कर देते हैं तो आपकी इन्फॉर्मेशन जो है आपके नज़दीकी बैंक में फॉरवर्ड कर दी जाती है, ठीक है ना। आपको जो है यहाँ पर बैंक की लिस्ट भी दिख जाएगी, आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है कि आपको किस बैंक से लोन लेना है, आईडीएफसी फर्स्ट से लेना है, एसबीआई से लेना है, बैंक ऑफ इंडिया से लेना है, जिस किसी भी बैंक से आपको लोन लेना है, जितने अमाउंट का लेना है आपको यहाँ पर एलिजिबल बता दिया जाएगा। आप उस बैंक को सेलेक्ट करेंगे, टर्म कंडीशन को एग्री करके सिंपली प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आपका प्रोसीड वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है फॉर्म उसी बैंक को फॉरवर्ड किया जाएगा जो कि आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे, ठीक है ना। उसके बाद आप जो है उस बैंक से आपका लोन अमाउंट आपके खाते में डिसबर्स कर दिया जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है घर बैठे पाँच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं बिना किसी फॉर्मेलिटीज के। कंप्लीटली ऑनलाइन प्रोसेस है जो कि मैंने आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताया।
तो दोस्तों इस तरह से आप जो है प्रधानमंत्री ईजीपी योजना के अंतर्गत ऑनलाइन लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको जो है एक भी बार बैंक विजिट करने की आवश्यकता नहीं है, आप जो है सारा प्रोसेस ऑनलाइन कर सकते हैं। जब आप सारी फॉर्मेलिटीज यहाँ पर कर देंगे, बैंक को सिलेक्ट कर लेंगे और उस बैंक को अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे तो यहाँ पर उस बैंक के द्वारा खुद ही आपको कॉल करके बुला लिया जाएगा कि आपका जो है जो भी प्रोसेस है आगे का मैनुअली प्रोसेस वो बैंक के द्वारा करा लिया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो में आपको प्रधानमंत्री ईजीपी योजना के बारे में कंप्लीटली इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।